रहेंगा उसके बारे में जो कह सकेंगा मेकनिदिम के बारे में जो डिसकोवरर है वो जो डिसकोवर करेगा वो चीज को मिसाल के तोर के उपर अगर कोई गाड़ी बनाता है गाड़ी तो डिसकोवर किसे नहीं किया वो तो बना रहा है गाड़ी तो रही इन्वेंट किया था इन्वेंटर ने बनाया वह इंवेंटर किया है एक नहीं गाड़ी लेका हुआ भूलुगा इन्वाड़ी को आप क्या बोले गाड़ी को गाड़ी को अगर गाड़ी अभी में उसको पूछूँगा मारूति का 800 कुन जानता है तो आपके उस पर तेकी करेंगे आपके आपकोञेकान जैते मारू कि अब टेकियर रहें है। ने बनाया है. अंगरेजी मी कहेंगे क्रेटर Maker, Manufacturer, Inventor, जो भी बोलो लफ्स का इधर उधर है बढ़ा मानते हैं कि सबसे पहली बार वो क्या चीज़ हो बाद में डिसकस करेंगे अगर कोई चीज़ आपके सामने आती है जिसका आपको इल्म नहीं है और आपसे भूचने जाएंगा कि सबसे पहला शक्स कोन है जो इस चीज़ के बारे में जानता है तो जवाब है उसका Creator, Manufacturer, Inventor, Maker, Producer तकरीबन मानी एक है यह जवाब आपके जहन में रखेंगे अभी मैं आपसे बुचना चाहता हूँ यह काइनाज जो है यह काइनाज उनिवर्स है यह वुचूद में कैसे आए उनिट्स ओन साइन्स टड़ी कर रहा है नहीं नहीं आप आपने का आप साइन्स के सुट्टन है के नहीं यहां हूँ बिग बैंग आचली बिग बैंग थेयरी में मानते है बिग बैंग तोडे इस एन इरफुटिबल कुरूफ पॉर अजयूद ते साइन्स नहीं बिग बढ़ी शुट्टन इस एफिर सोपेश्टन है सब चीज में इस एफिरस ऑपीनियने बाट तोमॉर इस सम्वन कें गम पता थेयरी और गां आज सब इस रॉण में बिग बैंक थेरी बिग बैंक थेरी मतलब फल्द प्राइमरी नेबुला दिए बिग बैंग असके निसे परेशन गेवाइश तो गैलक्सी स्टार्स संगे इस एट्रा यह बिग बैंक के बार में पता कब लगा आपको यह इसाल पहले आपके साफ से जड़िए यहर तो नहीं पता ने टारी मन कितने साल पहले अ क्रिवट हर नौ आइडिया अधियो पूछा ने पूछ घ्शक कुछ लिब अ मुझे लिग उमाने तीक अठीक आने टीक अपने पढ़े पूंसमे यह भी बहुता लगता है इसको न 40 50 year weekly with any people of 40-50 में आर्गूनी करूंगा में आर्गूनी को ओऊगा सभा छाइज आप तकरीबन 40 जाले लिक लिक्ती पोलो मैं आर्गूनी के के आसमान और धर्थी एक थे अवालम यह लेजिन कफरू अन्न समावाति वलार्द कान तरत कंफ तक नॉमा और एक दमा का हुआ और यह एलाइदा हुए अग्याद आप द्रेफिया टॉ इंटर आप जोगन रहता हुआ जय नोगान बत तरह में एक अग्याद कान देख और यह उसमें और अपको एक्सेंशन गान प्रियों यह बिलियों यह पहले हुआ ओव यह फैर दिफ्रेश ऑपीनिंट इपिग बाद कान साग्या सन्यों और I would like to interfere here with your permission of course why does religion need to use science as a walking stick whereas science never refers to religion that was his personal opinion I would just like to say one thing I think it would be better if I just act no no you can add but you keep on adding every sentence the main will go away right other every time you can keep on arguing the whole thing with a ten hour for that we can have a private discussion sure we'll have private discussion we'll discuss one hour five hours ten hours tomorrow night you come till morning wheels no problem not I'm running away then everyone will think that why are you giving this person is your personal thing no so then fine what the main thing is because if you want to keep on beating or you can keep on asking counter question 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 it will keep on going I don't want to bait around the bush let's get to the main subject first let's get a main subject first because when you keep on drawing then you miss the whole right point as I was saying that Albert Einstein the science without religion is lame and religion without science is blind yeah Albert Einstein personal view tha har scientist ka view personal view say that you have to get a personal view to you know personal view is correct no you know that I don't believe in a moment you need to say that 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 you need to say the same thing and it is a lot of को साइन्स की जरुट नहीं है आप साइन्स का सारा क्यूं ले रहे क्यूंकि आप साइन्स में मानती इसलिए सारा ले रहा हूं आप साइन्स में नहीं माननेंगे मैं साइन्स का सारा नहीं लूँगा। पुरान के आयते, कुरान में अल्ला ताला फर्माते, सुरह इम्रान में, सुरान अल्याद आयत नबर 64 में, ताला विला कलिमतिन सवाइं बेना बेनकुम, आओं हम उस बात की तरफ जहाप और हम्में यक्सा है, सबसे पहली बात, अल्ला नाबुदा इल्ला, कि हम सुर्फ अल्ला की अबादत करें, वो जो हिंदू पूछता है, मैं हिंदू मजब की बात कर रहा हूँ, उस तरह में साइंस की ने बात किया हूँ, वो क्रिश्चन जब पूछी इस अल्ला के बारे में, मैंने बाइबल की बात क्या हूँ, ताला विला कलिमतिन सवा इंबेन बेनकुम, आओं हम उस बात की तरफ जो आप और हम्में यक्सा है, मैं अगर साइंस की बात ने करूँगा, पोईटरी की बात करूँगा, आप मानेंगे क्या? मैं शेर शेर ही करूँगा, मनें क्या शेर शेर है, मैं तो साइंस वाला आदमी हूँ, क्यूंकि आप साइंस में मानते हो, मैं साइंस की बात कर रहा हूँ, मैं वेज कोट कर रहा हूं, नहीं कोट कर रहा हूं, मैं गीता कोट कर रहा हूं, नहीं कोट कर रहा हूं, बाइबल कोट, उदर वेदा कोट कर रहा हूं, गीता कोट कर रहा हूं, उदर साइन्स नहीं कोट कर रहा हूं, तो कुरान इदा मास्टर की सारे ताले की चाबी है, चा आपको समझाने के लिए आप बोलेंगा अब हिंदी में क्यों हिंदी समझते जर्मिन में बात को आप समझेगी क्या मैं भी जर्मिन ने जानता हूँ क्योंकि आपने कहा कि I am a man of science आप अगर नहीं कहते हैं तो साइंस की बात करता है नहीं तो यह सवाल आप सवाल करते जा सकते हैं इट इस जल्डाइवरिजिन आपकर साइंटिस्स से यह सवाल कर रहें अगर यह गाओं का अदमी मुझे सवाल किया तो बानू भी आप अपने को साइंटिस्स के रहे फिर बोलते साइंस का सारा क्यों ले रहे क्योंकि आप साइंस में मानते हैं मेरा सवाल था कि यह चीज कुरान में किसने लिखा बिक बारे में आपके इसाब से यह कुरान चाहदा सवारान ठीक है यह कुरान में किसने लिखा आप नो आइडिया आव एक सब्सक्राइब जिए जो हमारी दुनिया का शेप क्या है प्रदे शेप अव दिस सर्क्यलर सर्क्यलिस सर्कल इस वह वैड जी ओस्प्यारिकिल मैं तर्म अधर कर आप त्यूंकि यह मैं तरा साइन्स के डिगरी में धर है लिए लूमें डॉक्टर हूं आपके डिगरी क्य केली शुट चै बेटर देन स्फिरेकल इस जी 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 सिरीकल एक्षरेकल करेक्ट आए इसरीकल करेक्टे आ रएड जी उट बदीक लेक्वाइड गापको इसाल फेले नहीं पदा मैपकी वादद करूंगा ती मैभी संसका फिर्ट इन तो इसलाम गया लाव साइंस का जो इंसान ने जाना और थाबित किया कि दवर्ड इसीरकल इस सफाइंटिल ट्रेक सन पंदरा सो 77 में जब दुनिया के गॉल वो सेल किया उसने थाबित किया कि दुनिया गॉल है कुरान मजीद में लाइत कि अलाह फरमाते तहाब अर्भी लफ्द है जो आता है धुया से जिसका मतलब एक शेप और हम जानते हैं एक अर्थ कम्प्लिटली राउंड लेक बॉल ने इस फ्लाटन फॉम दो पोल्स जियोस्फेरिकले शेप और ये धुया है ये आम अंडा नहीं है और अब शतर्मुर्ग का अंडा है और अब शतर्मुर्ग का अंडा देखेंगे तो खुरान मजीद में 1400 साल पहले कौन लिख सकता है कि दे अर्थ वोस जियोस्फेरिकले शेप मेरा सवाल है कौन लिख सकता है उस वकों जानता था ये पता कब लगा 400 साल पहले तो 1400 साल पहले को निख सकता है तभी वह पॉस्ट्यूलेट था अभी ये थेरी बन गया प्रूव करने के बाद थेरी बन गया अभी वह पॉस्ट्यूलेट पड़े का जियोस्पेरिकल शाप आप अपको स्टुडेंट और साइन से अगर आप गल्ती करेंगे तो मेरा फर्द होता है का आपको सुदारू आपकोड़न शाप कर ऊता जार विखान गया अजियोस्पेरिकल शाप अपकोड़ फिë ये बन अब और पॉस्ट्यूलेट चिर पि्मटी वह पॉस्ट्यूलेटी कर आपकोा आपकोड़ेट। को गुरान में को लिख सकता है कि यॉवदि उसना समय साइनिस्ट ठीक है अरली साइनिटेस्ट ओस अना सभिय कहा है लिकती ऐख्ड खी जो है चानद है चांद की रोशनी खुद की रोशनी के रिफ्रेटिट रोशनी और पर चला अ कर दो स्ट एड़ले तिना साल स्ट पहले उस पर भाषब लिए बहुत ने कर रहे हैं कोरान नमजीद में चौरा नमब 12 आयत नमब 61 में के ये चांद और सूरज सूरज की खुद की रोशनी चांद की रोशनी बाडर्प ली गए यह या रिफलेक्टिड है नूर या मुनीर को कि चांद की फ्री रोशनी कोई भी हाइपोत्यस वी नहीं था वरावन अग्रण यह हाइपोत्यसाइज भी नही था था हजार साल पहले के चांद की रोशनी खुत की है स्भेरकल था में जनता हूँ पीपला पाई नियुका था चांद के बारे में तो किसी ने भी रहे है को नी सकता है कुरान में चाहू दाओ जा चांद की रोश्णी खुटकी ने ये लिगे ये बोरोडे रिफलेक्ट रिव्लेक्ट रिकॉर नी सकता है पिक उस ताइमस वर दो स्मिस और अलिका है kept 함께 साइंस की किटाब मेंगे निए लिखा है ना एक और पर लॐज मेंगे बार च्णित ने का एक बार तो और डू बार तो चलेंगा तीसरे बार भी मास्किया now जोती चीज पुछता हूं में चवती चीज पुछता हूं के हम जब पड़े स्कूल में आपने स्कूल का पास किया 2002 2002 मैंने पास किया 1982 में आपने 20 सारबाद पास किया मैं जब क्या पड़ा बोलूंगा आप क्या पड़ा आप मुझे बोलना जब मैं 1982 में स्कूल पास किया तो मैंने पड़ा के चान्द और सूरज, they are revolving, but they are rotating about their own axis, आपने क्या पड़ा स्कूल में, चान्द और सूरज रोटेट कर रहे, लेकिन मैंने पड़ा, नहीं कर रहे, अभी आपका इल्म, स्कूल के अंदर मेरे इल्म के बाद आया, और सही, जब मैंने पड़ा स्कूल के अंदर के चा सूरज घूम रहे, लेकिन अपने महवर पे, अपने आइकसिस पे नहीं रोटेट कर रहे, लेकिन कुरान मजीद की आयते सुरह अंबिया सुरा नमबर एक्ईस, आयत नमबर तेटीस में, अपने महवर पे रोटेट भी कर रहे, तो मैंने पड़ा ये, स्कूल के अंदर मेरे कुरान में दोनों टक्रा वे, तो मैं दर चोग गया, मैं मुस्लिम भी था, और साइंस के चोग गया, अभी साइंस रस्लीम करते हैं, आपने भी पड़ा के सूरज और चान रोटेट करते तो जब मैं स्कूल में था, मेरी साइंस टीचे ने कहा रोटेट ने करती है, आपकी साइंस टीचे ने कहा करती है, और अभी 20 साल, 30 साल पहले पता चला बिल्कु से, तो किस ने लिखा ये 1400 साल पहले, इस कुरान मजीद में, कि सूरज और चान घूमने के इलावा, अपने म महवर पे घूम रहे, दिया रोटेटिंग, एक गुम नाम साइंटिस्ट, इसने इलम हास, साइंटिस्ट का मतलब वो जो तहकी करता है, तहकी करता है और साबित करता है, किसी ने भी 2400 साल पहले साबित ही नहीं किया, क्या आपने पढ़ा स्कूल के अंदर, क्या 2400 साल पहल जाएंटिफिक नहीं है, आपका अंसर रोजिकल भी नहीं है, आप समुझे ना, तहली कर लोग का देख अशंतिक है, हो जानती हो इन इसके बारे में, जब अर्बर अन्ट्ट्रेंग, पैरियो फरेल्टिविटी, टेर उन्नोंने जब टेरियो फरेलिट डूनों यों नहीं थेरी रॉंग, उनने बताया कि इस थेरी को गलत थाबित करना है, जे छे चीज़ करो और मेरी थेरी गलत थाबित हो जाएंगे, उसको कहते है अच्छा साइंटिस्ट, आपके अजम्शन में कुछ है क्या फॉरा फॉल से, टेस्ट ही नहीं है, अजम्शन करो टू प्लस की तक आपको कुरान को खला साबित करने का है, एक इक सिलाफ लगा रहा हो, टेक आउट सिंगल कॉंटिडिक्शन इन दो कुरान, और कुरान विल भी प्रूफड रहा हो, चाउदा सो साल से नकिसी तने किया, ना कभी कोई करेंगा, कुरान के आयत है, सुरे पकरा सुरा नमर्द आयत नमर्द तरियदा चौबीस में, कि ये कुरान अल्ला ने अपने पेगांब और मुहम्मद सल्वासन को जा, और एक चालेंज है, कि आप कुरान में से एक सुरा जैसा पेश करो, एक सुरा जैसा पेश करो, कितने लोग ने कोशिश किया, ना कभी कोई काम या ना कभी र कान, इसवारो में is अपने अपने मित तो एक ये मुव और पॉस्यां मिर फ्साइड भाड़निधें टिम मुट ए मुटक्रशन कि भाड़निसट स सुरा खाडूंच नूर टीफटल वर्स number 29 ओने है, एक शेरों चेपन मिल एक प्रिज़ ज़ीदा एक शेर्परेंटील है, व को लिए खिता है। करना बीक्स बाओर जिए जिस पार धिए्ट का एफ धी पार जिए बाड़ीज भी जिएेट जिए। इस विरच अपनर जुट फिर्ट इंटुट अंटुक्टिर्ह जूर्ख अपनुट इंटुट्रिए। वो तो ऊपर जुटिए। कुरान से से अंपना, अट्रते सब्समें प्र오 विशना है,विए विशना फौन क्वेजिङ एंथंप सब्सक्राण गिव हैं,फिक व्या थिक रिल्ग 치टान चेट रिल्ग apart brag टो कौुरान डिन वह बुथ। अपनि continue to move the всего,ख रिल्म कुरं व्मादै वहोंग। त्वरुटि clo मोदा स्कुर्ए लुब। लुंग। था छोडुंगarta कर दिखांज punya ऐताका framework थांप थार्छी युडेए सेविight पा Almost संॉछी गूल वे धुंगह गिमान्धी क कॉष औा डॉकोंगờ this in the Quran do you know your early answer what was the early answer what was the early answer anonymous scientist that was my earlier answer no then you modified then you modified what it is after that some scientist you're forgetting do you want me to show you I said it was no then I corrected that Maruti Marcon bowling up like a manufacturer manufacturer creator maker inventor that is the correct answer who scientists takey carrying a discover carrying out would the second number two the manufacturer may be a scientist or may not be a scientist manufacturer is first the person who does research on it is the second person the researcher can discover it but the real world is manufacturer creator inventor not scientist there are many non-scientist people who make no table chair scientist or not a carpenter banata the carpenter co-pataic chair can say can I tell you about one a special chair carpenter never know scientist or yeah I said no pair teacher there do you know your carpenters he is a manufacturer do you a Quran the kiss me like a is kind not to manufacturer or nay inventor name maker name it maker is inventor is the creator a hum arby make it Allah English below can take on you feel the arts key science they are they are not eliminating God they are eliminating models of God that's the reason Francis became a very great philosopher and scientist he said that little knowledge of science makes you an atheist and in the knowledge of science makes you believe in God ice key science is not eliminating God the eliminating models of God la ilaha illallah so the more science you know shallow knowledge of science will make you an atheist in depth knowledge of science will make you a believer in God but you will start thinking this thing cannot be God a God who can be killed a God who can die a God who requires help from a second God then you are eliminating this cannot be God this cannot be God la ilaha la ilaha no God no God but Allah the creator of this universe the manufacturer of this universe the inventor of this universe so the answer with the help of science there is no way you can scientifically prove the existence of God except with the help of the Quran with the help of the Quran you can scientifically prove the existence of God if he is a true scientist and if unbiased if he is biased yet he may keep on debiting on the bush if he is unbiased and if he truly has knowledge of science like many questions you told you gave me wrong answer the help to then you agreed with it so the person who has true knowledge of science will agree that there is one God which we call as creator which we call as sustainer which we call as maker in Arabic we say Allah just a final question before the final question do you agree that the author of this is the inventor the manufacturer of the creation of the universe you may not know his name name is not important Quran says in Surah chapter 17 verse 110 call it Allah with the Ramona I am a tattoo for a lot of smallest now say call upon him by Allah but I'm on whichever name you call upon him to him belong the most beautiful names final question will come later on let's handle one question see asking question is very easy agreed is right or wrong teacher nae nae ka ka paila right take a wrong a teacher a picture a picture a page a right I'm a person who believes in doing few things but properly I'm a scientist I don't know if you're a scientist or not though you claim to be I'm not a scientist I never said I'm a scientist I said I'm a student of science science student of science means not a good scientist but scientist but short about time student of scientists will not be a geologist a student of sciences not expert so we believe in at least solving one thing properly rather than jumping on 20 things correct so I'm asking you do you agree that the author of this Quran is the inventor is the maker of this universe no because I believe I don't I assume it is not the question of assumption I asked you so many questions you kept on giving the answer but 2 plus is equal to 4 agreed 4 plus 2 is equal to 6 you agree 6 plus 2 is equal to 8 you agree no but 2 plus 2 is not equal to 4 you already said 2 plus 2 is equal to 4 I don't know I don't know who wrote Quran fine I'm not asking who wrote who could have mentioned it you agree with it has to be the creator you don't know the name I'm not asking you the name I'm telling you about the entity name is not important so you believe there's an entity that created the world just one minute just wait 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 I don't believe whether I believe or not is not important you agreed with it that entity you called as the creator as the manufacturer let's not jump to a second question whether I agree or not is irrelevant now you said that and I proved with your statement what you call him is secondary with all due respect please don't put words in my mouth you said didn't you say creator not into the inventor for the car for the car yeah it was contest specific I asked you something which you don't know about who would say again you went to the same answer the inventor the manufacturer so this also the author has to be the same when you say a plus 2 is equal to 4 a becomes a plus 2 is equal to 4 so a is equal to 2 to you minus from here 4 minus 2 2 a is equal to 2 no no but I never say it is equal to 2 but you agreed a plus 2 is equal to 4 so as a scientist I have to agree with you you said a is equal to 2 that means you don't know math so it's not worth talking about science you agreed with it that the person is a creator it's being recorded on so many cameras I think more than 25 cameras and you're saying I'm putting words in my mouth now you're laying allegation against me as I'm telling a lie but am I telling a lie I'm not saying that so it is simple it's simple equation if you cannot believe in this equation then what is the discussion what is the use of talking about science that means another student of science also leave us a scientist you you have to agree what you say if you backtrack then you are wasting time here if you made a mistake you say you made a mistake if you agree you have to agree you can't just because you are being proved something which you didn't want to be proved that means you're not truthful to yourself that means you're shooting and then drawing the bullseye you understand if you got the answer by a technique I used using science now because the answer is so easy you are not accepting it because it goes against your assumption in science if the experiment goes against the assumption you change your assumption right or wrong why are you changing your assumption that means I'm a scientist you can make assumption you do experiment if it matches the assumption it is right if it doesn't meant you change your assumption so do you change your assumption so do you change your assumption that do you change your assumption or not I believe the creator creator are natural forces forget which force it is there is a creator or not is my question what do you want to discuss first point number one we have to believe there is a creator finish in an abstract sense yes whether abstract or physical we'll discuss tomorrow is there create or not but then the question is don't ask me a second question please you are the longest we have given you time don't take advantage of because there's so many people standing in the queue there let's not waste time I have to finish it within less than a minute is they create or not do you agree yes or no whether abstract or not we'll discuss tomorrow tomorrow means not tomorrow means tomorrow means if you want to discuss inshallah in my cabin after the lecture get four eleven o'clock onward no problem for one or two or five or ten or I'll give you time after 11 p.m. none that means you breathe as a creator this creator what we call in Arabic we'll discuss after us we Muslims in Arabic call as Allah some people call us God so now when you know the true picture of the God the false picture is removed so now there is no God but Allah and what is the more details of Allah you can see my DVDs I'll give it to you on the concept of God in various religions that will give you more knowledge and my cassette is the Quran God's word I request the volunteers to give him a DVD of is the Quran God's word then we'll discuss more qualities of God after hope that answers the question thank you